मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं बुधवार यानी कि 22 June 2022 का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो होता है सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रयास्त पर आधारित। पंचांग एक संस्कृत का शब्द ही है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पांच अंकों से निर्मित, और वो पंचांग के पांच अंग होते हैं तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीजों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए सही मुहूर्त, सही समय और सही नक्षत्र की आवश्यकता हमें पड़ती है। हमको इस वीडियो के माध्यम से बुधवार 22 June 2022 में क्या रहने वाला नक्षत्र, क्या रहने वाली तिथि, इन्हीं की जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी हो पाए। पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश चो लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण पंचांग आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना देते हैं उन लोगों को जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माँ पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के दिन की मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं बुधवार यानी कि 22 June 2022 का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग जानते हैं। आज है विक्रम संवत दो हज़ार उन्यासी, शक संवत उन्नीस सौ चौवालीस, कली संवत पाँच हज़ार एक सौ चौबीस रहने वाला है। माह आषाढ़ माह, पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु ग्रीष्म ऋतु। तिथि रहेगी आज की नवमी। नवमी तिथि आज रात्रि के बारह बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। तदुपरांत फिर दसवीं तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज का उत्तर भाद्रपदा रहने वाले दिन के नौ बजकर उनचास मिनट तक, तदुपरांत फिर रेवती नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण तैतिल रहेगा दिन के बारह बजकर तिरपन मिनट तक, तदुपरांत फिर गर करण आरंभ होगा जो कि रात्रि के बारह बजकर छत्तीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर वणिज करण आरंभ हो जाएगा। योग आज का सौभाग्य रहने वाले दिन के दस बजकर चौंतीस मिनट तक, तदुपरांत फिर शोभन योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल उत्तर दिशा में आज है। उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का धनिया रहेगा। धनिया का एक दो दाना खाकर भी यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नई कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता लगेगी। चंद्र राशि मीन रहने वाली है, मीन राशि में चंद्रमा विराजित रहेंगे। व्रत त्योहार में ऐसा कुछ नहीं है। सूर्य राशि की बात करें, सूर्य मिथुन राशि में मृगशिरा नक्षत्र में शाम के सात बजकर पैंतीस मिनट तक सूर्य रहेंगे। तदुपरांत सूर्य का आर्द्रा नक्षत्र में प्रवेश हो जाएगा। सौर माह आषाढ़ रहने वाला है अभी। आइए भी एक नजर डालें आज के सूर्योदय और चंद्रोदय की स्थिति पर। सूर्योदय होगा सुबह के पाँच बजकर तेईस मिनट पर, सूर्यास्त शाम के सात बजकर बाईस मिनट पर होने वाला है। चंद्रोदय होगा रात्रि के एक बजकर सत्ताईस मिनट पर, चंद्रयास्त दिन के एक बजकर छब्बीस मिनट पर होने वाला है। ये तो थी आज के सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए भी एक नजर डालें आज के ShubhChoghadiya की स्थिति पर।
शुभ समय आज का रहने वाला दिन के दस बजकर अड़तीस मिनट से लेकर बारह बजकर बाईस मिनट तक। चर समय आज का दिन के तीन बजकर बावन मिनट से लेकर शाम के पाँच बजकर सैंतीस मिनट तक रहने वाला है। लाभ समय आज का सुबह के पाँच बजकर तेईस मिनट से लेकर सुबह के सात बजकर आठ मिनट तक रहने वाला है। और आज का अमृत समय सुबह के सात बजकर आठ मिनट से लेकर आठ बजकर तिरपन मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की ShubhChoghadiya. आइए एक नजर डालें आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर। राहु काल एक अशुभ समय होता है। ये रहने वाले दिन के बारह बजकर बाईस मिनट से लेकर दिन के दो बजकर सात मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको असफलता लग सकती है। गुलिक काल जबकि एक शुभ मुहूर्त होता है, ये रहने वाले दिन के दस बजकर अड़तीस मिनट से लेकर बारह बजकर बाईस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता लगेगी। अभिजीत मुहूर्त आज नहीं है क्योंकि आज बुधवार है, बुधवार को अभिजीत मुहूर्त नहीं होता है। विजय मुहूर्त की बात करें, विजय मुहूर्त आज करेगा दिन के दो बजकर बयालीस मिनट से लेकर तीन बजकर अड़तीस मिनट तक। गोधली मुहूर्त आज का शाम के सात बजकर नौ मिनट से लेकर सात बजकर तैंतीस मिनट तक रहने वाला है। प्रदोष काल आज का शाम के सात बजकर बाईस मिनट से लेकर रात्रि के नौ बजकर बाईस मिनट तक रहने वाला है। ब्रह्म मुहूर्त की बात करें, सुबह के चार बजकर तीन मिनट से प्रारंभ होगा और इसकी समाप्ति होगी सुबह के पाँच बजकर चौबीस मिनट पर। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने आपको आज का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग बताया है। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।